हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं Huygens theory of double refraction. इससे प्रीवियस वीडियो में आपने नेगेटिव एंड पॉजिटिव क्रिस्टल्स के बारे में पढ़ा था, ठीक है। तो जी आपने अभी तक वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो उसको आप वीडियो को देख के आएँ, तब आपको ये वीडियो अच्छी तरह समझ में आएगी, ठीक है। और एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक है double refraction, उस टॉपिक को भी आपको समझना ज़रूरी है आगे जो भी टॉपिक्स आने वाले हैं उनको समझने के लिए, ठीक है। तो पहले double refraction को भी आप देख के आएँ। देखिए, आपने huygens theory के बारे में अपनी छोटी क्लासेस में पढ़ा होगा। huygens theory क्या कहती थी कि जब भी कोई लाइट में से वेवफ्रंट आ रहा है, किस लाइट मान लेते हैं कोई लाइट है जो वेवफ्रंट्स को एमिट कर रही है, तो जो वो वेवफ्रंट होता है उसका हर एक पॉइंट सोर्स ऑफ डिस्टर्बेंस की तरह काम करता है। मतलब कि हर एक पॉइंट में से नए वेवफ्रंट निकलते हैं, जो वो नए वेवफ्रंट्स होते हैं उनको हम क्या कहते थे, सेकेंडरी वेवलेट्स, ठीक है। तो जो ये थ्योरी थी huygens की, उसने इसको और एक्सटेंड किया, ठीक है, और हमें कुछ अजम्पशंस दिए, वो अजम्पशंस हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो Huygens extended his theory of secondary wavelets to explain the phenomena of double refraction in of light. जो लाइट का double refraction का फिनोमिना होता है उसको समझाने के लिए huygens ने अपनी थ्योरी को एक्सटेंड किया। जो सेकेंडरी वेवलेट्स की उसकी थ्योरी थी ना, उसको उसने एक्सटेंड किया, ठीक है, और हमें, हमें कुछ अजम्पशंस दिए, वो अजम्पशंस हम देखेंगे। और जो ये double refraction का फिनोमिना है ना, ये हम यूनी एक्सियल क्रिस्टल में पढ़ेंगे, ठीक है, यूनी एक्सियल क्रिस्टल्स में। यूनी एक्सियल क्रिस्टल हमने, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था क्या होते हैं, जो जि-, जिनमें एक ही ऑप्टिक एक्सिस होती है, मतलब कि एक ही ऐसी डायरेक्शन होती है जिस डायरेक्शन के अलोंग double refraction नहीं होता, ठीक है। तो हम अजम्पशंस की बात करते हैं कि क्या अजम्पशंस दिए थे उसने अपनी एक्सटेंडेड थ्योरी में। तो देख, देखिए, उसने फर्स्ट अजम्पशन क्या दिया था कि जे हम कोई लाइट में से, ठीक है, मान लेते हैं वो मोनोक्रोमेटिक लाइट है, उस मोनोक्रोमेटिक लाइट में से जो वेवफ्रंट निकल रहा है, ठीक है, वेवफ्रंट्स निकलते हैं ना लाइट्स में से, तो लाइट में से जो वेवफ्रंट्स निकल रहे हैं उसको हमने एक डबली रिफ्रैक्टिंग, डबली रिफ्रैक्टिंग मीडियम के ऊपर फॉल करवाया, ठीक है। तो जब हम उस वेवफ्रंट को डबली रिफ्रैक्टिंग मीडियम के ऊपर फॉल करवाएंगे तो उस वेवफ्रंट का हर एक पॉइंट दो सेकेंडरी वेवलेट्स को एमिट करेगा, ठीक है। हर एक पॉइंट में से उस वेवफ्रंट के दो सेकेंडरी वेवलेट्स निकलेंगे, एक वेवलेट होगा ऑर्डिनरी और एक होगा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, जो कि पूरे क्रिस्टल में फैल जाएंगे, ठीक है, और हमें नए वेवफ्रंट्स उनके मिलेंगे, ठीक है। जैसे कि एक तो ऑर्डिनरी वेवलेट्स निकले हैं और एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वेवलेट्स निकले हैं। तो ऑर्डिनरी वेवलेट्स जो क्रिस्टल के अंदर फैलेंगे, क्रिस्टल के अंदर जाएंगे, तो वो नए वेवफ्रंट्स को बनाएंगे, ठीक है, क्योंकि वो नई लाइट का सोर्स है ना, तो इसका मतलब नए वेवफ्रंट्स निकल रहे हैं, तो ऑर्डिनरी नए और वे मतलब कि ऑर्डिनरी जो वेवलेट्स हैं वो नए वेवफ्रंट्स बनाएंगे और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी भी नए वेवफ्रंट्स बनाएंगे, ठीक है।
सेकेंड अजम्पशन क्या है कि जो ऑर्डिनरी वेवलेट्स जो बनेंगे, ठीक है, जो ऑर्डिनरी जो वेवलेट्स बनेंगे, आप कह सकते हो जो ऑर्डिनरी वेव बनेगी, वो आपको पता है चाहे नेगेटिव क्रिस्टल हो चाहे पॉजिटिव क्रिस्टल हो, ठीक है, दोनों क्रिस्टल में जो ऑर्डिनरी वेव होती है या ऑर्डिनरी रे होती है उसकी जो वेलोसिटी होती है सभी डायरेक्शन में क्या होती है, सेम होती है, ठीक है। तो जो ऑर्डिनरी वेवलेट्स बन रहे हैं हर एक वेव फ्रंट के पॉइंट में से, ठीक है, जो वो ऑर्डिनरी वे ऑर्डिनरी वेवलेट्स हैं उनकी जो वेलोसिटी है हर डायरेक्शन में क्या होगी, सेम होगी, ठीक है। जो डबली रिफ्रैक्टिंग क्रिस्टल है उसमें ऑर्डिनरी वेवलेट्स की जो वेलोसिटी है हर डायरेक्शन में क्या होगी, सेम होगी, मतलब कांस्टेंट होगी। तो देखिए जैसे कि ये आपके ऑर्डिनरी वेवलेट्स हैं, यहाँ से ऑर्डिनरी ऑर्डिनरी वेवलेट्स निकल रहे हैं, ठीक है। ये एक पॉइंट है वेव फ्रंट का जिसमें से ऑर्डिनरी वेवलेट्स निकल रहे हैं जो कि हर डायरेक्शन में क्या कर जाएंगे, डबली रिफ्रैक्टिंग मीडियम के अंदर फैल जाएंगे, ठीक है। तो और इनकी जो स्पीड है वो क्या होगी, सेम होगी। तो जो इनकी स्पीड सेम है तो यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है मान लेते हैं सेम है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस सेम है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस सेम है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस सेम है। तो ये जो वेवलेट्स है ये यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए सेम टाइम लगाएंगे क्योंकि इनकी वेलोसिटी सेम है। यहाँ से जहाँ यहाँ तक जाने के लिए भी सेम टाइम लगेगा, यहाँ से यहाँ तक भी और यहाँ से यहाँ तक भी, मतलब कि सेम टाइम लगेगा। सेम टाइम पर ये इन पोजीशन तक पहुँचेंगे, ठीक है। और जे इन, इन पॉइंट्स को मैं मिला दूँ तो ये क्या बनेगा, स्फेरिकल वेव फ्रंट नहीं बन रहा, स्फेरिकल शेप नहीं बन रही। तो इसका मतलब जो ऑर्डरी ऑर्डिनरी जो वेवलेट्स होते हैं जो डबली रिफ्रैक्टिंग क्रिस्टल में फैलते हैं वो स्फेरिकल वेव फ्रंट्स बनाते हैं। क्या बनाते हैं, स्फेरिकल वेव फ्रंट्स, ठीक है। ये कोई पॉइंट है उसमें से वेव्स निकल रही हैं और उन सभी वेव्स की जो वेलोसिटी है वो सेम है, तो जो वो वेव्स होंगी वो नया जो वेव फ्रंट बनाएंगी वो नया वेव फ्रंट क्या होगा, स्फेरिकल वेव फ्रंट होगा। तो सेकंड पॉइंट में भी यही कह रखा है कि जो ऑर्डिनरी वेव ट्रेवल करती है सेम वेलोसिटी से हर डायरेक्शन में, ठीक है, वो जो वेव फ्रंट बनाएगी या उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो वेव फ्रंट्स बनेंगे वो कौन से शेप के होंगे, स्फेरिकल शेप के होंगे, ठीक है। अब थर्ड अजम्पशन देखते हैं। आपने नेगेटिव और पॉजिटिव क्रिस्टल्स में ये भी पढ़ रखा है कि जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी की जो वेलोसिटी होती है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वेव की या रे की जो वेलोसिटी होती है वो डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट होती है। जी आपने नेगेटिव एंड पॉजिटिव क्रिस्टल्स वाली वीडियो देखी है तो तब आपको समझ में आ रहा होगा कि जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो वेव होती है उसकी जो वेलोसिटी होती है, चाहे पॉजिटिव क्रिस्टल हो चाहे नेगेटिव क्रिस्टल हो, दोनों के केस में क्या होती है, डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट डिफरेंट होती है, ठीक है। तो जो वो जो वेव्स है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो वेव्स हैं जो किसी वेव फ्रंट के पॉइंट में से निकल रही हैं, ठीक है, वो जो वेव्स हैं वो कैसी शेप बनाएंगी, वो कैसा वेव फ्रंट बनाएंगी, एलिप्सॉइड वेव फ्रंट बनाएंगी, ठीक है, क्योंकि उसकी जो वेलोसिटी है डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट डिफरेंट है, ठीक है। तो वो मान लेते हैं कुछ ऐसी सी शेप बनाएंगी, ठीक है, ऐसे से वेव फ्रंट्स बनाएंगी, एलिप्सॉइड जिनको हम कहेंगे, एलिप्स होता है ना ये, तो एलिप्सॉइड शेप जैसी बनाएंगे वो वेव फ्रंट। ये आपको अभी तो एलिप्स लग रहा होगा, ठीक है, क्योंकि ये टू डी में है, जे थ्री डी में देखो तो तो एलिप्सॉइड लगेगा ये आपको। देखिए नेक्स्ट अब फोर्थ अजम्पशन देखते हैं। आपने नेगेटिव और पॉजिटिव क्रिस्टल्स में ये भी आपने पढ़ रखा है कि नेगेटिव क्रिस्टल में जब extra ordinary ray, extra ordinary ray optic axis की डायरेक्शन के पैरेलल होती है, नेगेटिव क्रिस्टल्स में जब extra ordinary ray optic axis की पोजीशन के या ऑप्टिक एक्सिस की डायरेक्शन के पैरेलल होती है, जहाँ उसके अलोंग होती है, तब उस केस में उसकी जो स्पीड होती है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है, ठीक है, उसकी जो स्पीड है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है, और वो किसके इक्वल आ जाती है, ऑर्डिनरी रे के इक्वल आ जाती है। ये आपने पढ़ा है नेगेटिव क्रिस्टल्स में, या आप, आपने उसमें थर्ड पॉइंट पढ़ा हो, मैंने जो समझाया था कि जब भी extra ordinary ray optic axis के अलोंग वाली डायरेक्शन में आ जाती है तो उस केस में जो वेलोसिटी होती है उसकी मिनिमम हो जाती है और ऑर्डिनरी रे के इक्वल आ जाती है। इसका मतलब क्या हुआ कि नेगेटिव क्रिस्टल में जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे है उसकी वेलोसिटी ज़्यादा होती है किसके कंपैरिजन में, ऑर्डिनरी रे के कंपैरिजन में। देखिए हमने क्या कहा कि नेगेटिव क्रिस्टल में जब ऑप्टिक एक्सिस के अलोंग डायरेक्शन में आ जाती है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे, तब उसकी जो वेलोसिटी है वो मिनिमम हो जाती है। मतलब कि पहले तो वो ज़्यादा थी ना, बाद में वो मिनिमम होगी, और मिनिमम होके किसके इक्वल आ गई, ऑर्डिनरी रे के। इसका मतलब ऑर्डिनरी रे के इक्वल आने का क्या मतलब है कि वो मिनिमम होके ऑर्डिनरी रे के इक्वल आई है, तो इसका मतलब ऑर्डिनरी रे तो मिनिमम ही होगी पहले की, इसलिए जो ऑर्डिनरी रे है उसकी जो स्पीड होती है नेगेटिव क्रिस्टल्स में वो कम होती है as compare to extra ordinary ray. इसका मतलब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे ज़्यादा फास्ट ट्रैवल करती हैं, ठीक है, नेगेटिव क्रिस्टल्स में, और ओ रे कम स्पीड में ट्रैवल करती हैं, ठीक है। इसको जो मैं आपको डायग्राम से समझाऊं, देखिए जैसे कि ये मान लेते हैं आपकी कोई ऑप्टिक एक्सिस है, ये जो आपकी एक्सिस है एक्स एक्स डैश, ये आपकी कोई ऑप्टिक एक्सिस है, ठीक है, और ये ऑप्टिक एक्सिस कौन से क्रिस्टल की है, नेगेटिव क्रिस्टल की है, नेगेटिव क्रिस्टल की ऑप्टिक एक्सिस है, ठीक है। अब पता है कि जो ये नेगेटिव क्रिस्टल है इसमें जो वेलोसिटी होती है ऑर्डिनरी रे की वो क्या होती है, कम होती है, ठीक है। और ऑर्डिनरी रे कैसे वेवफ्रंट्स बनाते हैं वो हमने अभी भी बात करी, स्फेरिकल्स, ठीक है। तो मैं इसको स्फेरिकल से रिप्रेजेंट कर देता हूँ। ये आपकी कौन सी रे है, ये कौन सी वेव है जो स्फेरिकल वेव फ्रंट बना रही है, ऑर्डिनरी रे, ठीक है। और जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे होती है वो क्या करती है, वो कैसे वेव फ्रंट्स बनाती हैं, एलिप्सॉइड, ठीक है। तो एलिप्सॉइड बनाती है और उसकी जो वेलोसिटी होती है वो ऑर्डिनरी रे से क्या होती है, ज़्यादा होती है, इसलिए जो एलिप्सॉइड है वो बड़ा बनेगा। ये बड़ा बनने का क्या, क्या मतलब है कि उसकी जो वेलोसिटी है वो ज़्यादा है, ठीक है। तो एलिप्सॉइड शेप बना दो, ऐसे ये बड़ी शेप बन रही है, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे है उसकी स्पीड ज़्यादा है, ठीक है। और आप देख सकते हो कि जो ये वाले पॉइंट्स हैं, ये ए मान लेता हूँ, ये बी, ए और बी पॉइंट पे ये दोनों एक दूसरे को टच कर रही हैं। इन दोनों के टच करने का क्या मतलब है कि ऑप्टिक एक्सिस के ऊपर या ऑप्टिक एक्सिस के अलोंग जो ई रे की वेलोसिटी होती है, वेलोसिटी ऑफ ई रे किसके इक्वल आ जाती है, वेलोसिटी ऑफ ओ रे, ठीक है। यही बात है, आपने नेगेटिव और पॉजिटिव क्रिस्टल में भी ये पढ़ा है कि चाहे नेगेटिव क्रिस्टल हो चाहे पॉजिटिव क्रिस्टल हो, ठीक है, जब extraordinary ray along the direction of optic axis होती है, मतलब कि ऑप्टिक एक्सिस के अलोंग होती है, उसकी डायरेक्शन के अलोंग होती है, ठीक है, तब उसकी जो वेलोसिटी है वो क्या हो जाती है, इक्वल हो जाती है ओ रे के, ठीक है, ठीक है। तो इसलिए ये आपकी ऑप्टिक एक्सिस थी, तो इस ऑप्टिक एक्सिस वाले पॉइंट पे हमने इसको टच करा दिया। इस टच का क्या मतलब है कि वेलोसिटी यहाँ क्या होगी है, इक्वल हो गई है। देखिए यहाँ तो जो वेलोसिटी थी वो कितनी ज़्यादा थी इस ई रे की, ये वेलोसिटी ज़्यादा है, ठीक है, इसलिए ज़्यादा बड़ा है, और जो ओ रे है उसकी जो वेलोसिटी है कम है, इसलिए ये यहाँ हमने इसको छोटा स्फीयर बनाया, ठीक है। और इस पॉइंट पे ये दोनों टच कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है, यहाँ इनकी वेलोसिटी क्या होगी है, सेम होगी है। तो ये तो नेगेटिव क्रिस्टल की बात हुई। अब हम बात करते हैं पॉजिटिव क्रिस्टल्स की। पॉजिटिव क्रिस्टल में क्या होता है, तो पॉजिटिव क्रिस्टल में हमने ये पढ़ा था कि जब ई रे की जो डायरेक्शन है वो ऑप्टिक एक्सिस की डायरेक्शन के अलोंग हो जाती है, तो उस केस में जो वेलोसिटी होती है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे की वो मैक्सिमम हो जाती है, ठीक है। नेगेटिव क्रिस्टल में हमने पढ़ा वो मिनिमम हो जाती है, और जब ऑप्टिक एक्सिस के अलोंग पॉजिटिव में आती है, पॉजिटिव क्रिस्टल में क्या होता है कि जब वो ऑप्टिक एक्सिस के अलोंग आती है तो उसकी जो वेलोसिटी है वो क्या हो जाती है, मैक्सिमम हो जाती है, ठीक है। इसका मतलब पहले तो उसकी जो वेलोसिटी होगी वो मिनिमम होगी, ठीक है, तो अब वो मैक्सिमम होगी, और मैक्सिमम होने का क्या मतलब है कि उसकी जो वेलोसिटी है वो ऑर्डिनरी रे के इक्वल आ गई है, क्योंकि हमने पढ़ा है कि ऑर्डिनरी रे और ई रे की जो वेलोसिटी है वो इक्वल हो जाती है ऑप्टिक एक्सिस के अलोंग। इसका मतलब उसकी जो ओ रे है उसकी वेलोसिटी क्या होगी, नेगेटिव पॉजिटिव क्रिस्टल में मैक्सिमम होगी, ठीक है, और ई रे की जो वेलोसिटी है वो क्या होगी, मिनिमम होगी। तो नेगेटिव, सॉरी पॉजिटिव क्रिस्टल्स में हम कैसे दिखाएंगे, ये आपकी ऑप्टिक एक्सिस है एक्स और एक्स डैश, ठीक है। नेगेटिव क्रिस्टल में जो वेलोसिटी होती है ओ रे की वो ज़्यादा होती है, ठीक है, तो ओ रे की वेलोसिटी ज़्यादा है और ई रे की कम है। तो ई रे हम पहले बना देते हैं, ई रे का मतलब इलिप्सॉइड, ठीक है, तो इलिप्सॉइड तो ऐसे भी बन सकता है। तो ये आपका ई रे का वेव फ्रंट हो गया, कौन सा वेव फ्रंट हो गया, ई रे का, ठीक है। और ओ रे क्या होगा, इससे बड़ा होगा, तो ये आपका ओ रे का वेव फ्रंट हो गया, ठीक है, स्फेरिकल। ओ रे का वेव फ्रंट स्फेरिकल होता है और ई रे का एलिप्सॉइड होता है, ठीक है, ई वेव का, ठीक है। और ये पॉइंट हम फिर से ए और बी मान लेते हैं। जो ये ए और बी पॉइंट है, इस पॉइंट पे जो वेलोसिटी है दोनों की क्या होगी, सेम होगी, क्योंकि ये ऑप्टिक एक्सिस के अलोंग वाली डायरेक्शन है और ऑप्टिक एक्सिस के अलोंग हमने पढ़ा है कि जो ओ रे है वो ई रे के इक्वल आ जाती है। आपको नेगेटिव और पॉजिटिव क्रिस्टल्स जो आपने पढ़े हैं तो आपको ये समझ में आ रहा होगा। यही थे आपके अजम्पशंस जो huygens ने दिए थे। ये आपका पॉजिटिव क्रिस्टल का केस है, पॉजिटिव क्रिस्टल, ठीक है। ये जो स्फीयर्स हैं ये आपके क्या हैं, स्फीयर का क्या मतलब है, ओ रेज, ठीक है। और जो ये एलिप्सॉइड्स हैं इनका क्या मतलब है, ई रेस, ठीक है, चाहे ई वेव्स। और जो आपकी फोर्थ में हमने फोर्थ तो पढ़ ली और फिफ्थ भी हमने इसको समझते समझते पढ़ लिया है कि नेगेटिव क्रिस्टल में हमें पता है कि जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे है उसकी वेलोसिटी ज़्यादा होती है ऑर्डिनरी रे से, ठीक है। इसलिए जो एलिप्सॉइड है वो स्फीयर से बड़ा बनेगा, ठीक है, मतलब कि स्फीयर से वो बाहर बनेगा। जैसे ये स्फीयर है, इससे जो एलिप्सॉइड है ये बाहर की तरफ बना है, ठीक है, यही कह रखा है। और जो पॉजिटिव क्रिस्टल्स होते हैं उसमें जो वेलोसिटी होती है ई रे की वो क्या होती है, कम होती है, किसके कंपैरिजन में, उसके ओ रे के कंपैरिजन में। इसलिए जो ओ रे का जो स्फीयर है, जहाँ उसका जो वेव फ्रंट है वो बाहर बनेगा और ई रे का अंदर बनेगा, ठीक है। तो ये थे आपके सारे अजम्पशन।